हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। AIIMS गोरखपुर भर्ती 2023। प्यारे दोस्तों, AIIMS गोरखपुर से परमानेंट भर्ती लेकर आ चुका हूं। जी हां दोस्तों, परमानेंट भर्ती है और एक साथ यहां पे अलग-अलग बेसिस पर वैकेंसी निकाली गई है। जैसे कि कुछ पोजीशन परमानेंट है, कुछ पोजीशन डेपुटेशन बेसिस पर है और कुछ पोजीशन जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर निकाली गई है। तो AIIMS गोरखपुर से group A, group B and group C पदों पर टोटल 87 पदों पर भर्ती आ चुकी है। एक साथ यहाँ पे दो नोटिफिकेशन निकाला गया है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन नंबर वन में दोस्तों group B and group C की वैकेंसियां हैं और नोटिफिकेशन नंबर टू में दोस्तों ग्रुप ए की वैकेंसी निकाली गई है। तो एक साथ AIIMS गोरखपुर से group A, group B and group C के वेरियस पोस्ट पर जो है वैकेंसी आ चुकी है, जिसके लिए ऑनलाइन शुरू हो चुका है और आप लोग जो हैं सेवन अक्टूबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों परमानेंट भर्ती है, ऑल इंडिया भर्ती है। इसके साथ ही यहाँ पे जो है डेपुटेशन बेसिस पर भी वैकेंसी निकाली गई है। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे क्वालिफिकेशन के बारे में, जॉब लोकेशन के बारे में, सैलरी के बारे में, कैसे नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, ऑफिशियल वेबसाइट क्या है। जी हाँ, A to Z full information हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए आपको लेके चलते हैं AIIMS गोरखपुर की वेबसाइट पर। देखिए दोस्तों, AIIMS गोरखपुर का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुका है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो Akhil Bharatiya Ayurvigyan Sansthan Gorakhpur, All India Institute of Medical Sciences Gorakhpur, AIIMS Gorakhpur का यह ऑफिशियल वेबसाइट है और करंट रिक्रूटमेंट नोटिस पेज है। और ये देख सकते हो current notices official recruitment page है और इस करंट नोटिस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस रिक्रूटमेंट कैरियर के पेज पर आ सकते हो। जैसे आप लोग इस पेज पर आओगे तो यहाँ पे देख सकते हो सेवन अक्टूबर की डेट में जो है, माफ़ी चाहता हूँ, सेवन सितंबर की डेट में सेवन सितंबर की डेट में दो नोटिफिकेशन निकाला गया है, जिसकी लास्ट डेट या जिसकी एंड डेट यहाँ पे सेवन अक्टूबर रखी गई है और यहाँ पे स्टार्टिंग डेट देख सकते हो सेवन सितंबर है। तो सेवन सितंबर को यह दो नोटिफिकेशन AIIMS गोरखपुर की वेबसाइट पर पब्लिश किया गया है, जिसमें आप लोग देख सकते हो rolling notification for group A. तो ग्रुप ए की दोस्तों डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस पर परमानेंट भर्ती निकाली गई है और जो सेकेंड नोटिफिकेशन है यहाँ पे देखिए non faculty group B group C की डेपुटेशन बेसिस पर वैकेंसी निकाली गई है। तो अभी हम बात करेंगे सबसे पहले ग्रुप ए डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस पर जो फैकल्टी की नोटिफिकेशन निकाली गई है, ये दोस्तों जो यहाँ पे वैकेंसियाँ हैं उसे देख लेना, मैं एक बार दिखा भी देता हूँ। बाकी एप्लीकेशन फॉर्म का भी फॉर्मेट यहाँ पर मिल जाएगा, ऑफलाइन मोड में आपको फॉर्म भरना है और आपका जो फॉर्म है AIIMS Gorakhpur सेवन अक्टूबर तक जो है पहुंच जाना चाहिए स्पीड पोस्ट के माध्यम से या आपका रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से। सेवन यहाँ पे देखिए सिक्स सितंबर 2023 नोटिफिकेशन डेट मेंशन है और नोटिफिकेशन रेफरेंस नंबर है यहाँ पे देखिए सेवन सिक्स अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान गोरखपुर, AIIMS गोरखपुर, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा स्थापित एक स्वायत्त निकाय। तो यहाँ पे देखिए डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस पर वैकेंसी है, जिसमें आप लोग नीचे आओगे तो थर्ड कट ऑफ डेट यहाँ पे सेवन अक्टूबर 2023 रखी गई है। यहाँ पे देखिए ये जानकारी है, प्रोफेसर की वैकेंसियाँ हैं, एडिशनल प्रोफेसर की वैकेंसी है, एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी है और असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी है। ये डिपार्टमेंट आपका दिया गया है, बहुत सारे biochemistry department, general medicine, general surgery, hospital administration, microbiology, dermatology, cardiology, biochemistry, E N T, ये सभी आपके जो है डिपार्टमेंट है। और डिपार्टमेंट में जो है कैटेगरी वाइज यहाँ पे अलग अलग वैकेंसी है, चेकआउट आप लोग कर सकते हो। जैसा कि जनरल मेडिसिन में देखोगे तो यहाँ पे दस वैकेंसियाँ हैं टोटल। और इसी तरीके से आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे देखिए neurology, neurosurgery, nuclear medicine और भी ophthalmology, blood bank, transfusion medicine, radiotherapy, radiology, trauma and emergency medicine, urology, अलग अलग डिपार्टमेंट है। और इसमें professor, additional professor, associate professor, assistant professor four position पर ये वैकेंसी निकाली गई है। टोटल अगर आप लोग देखोगे तो 73 पदों पर फैकल्टी ग्रुप ए की जो है परमानेंट भर्ती निकाली गई है, ये आप लोग देख पा रहे होंगे। बाकी नीचे आओगे तो क्वालिफिकेशन के बारे में बताया गया है और कैसे आपका सिलेक्शन होगा इसकी जानकारी है और मोड ऑफ रिक्रूटमेंट के बारे में बताया गया है। तो professor, additional professor, associate professor, assistant professor का जो है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस पर वैकेंसी यानी कि परमानेंट भी है और कुछ यहाँ पे पोस्टें जो है डेपुटेशन बेसिस पर है और कुछ यहाँ पे कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर भी ये वैकेंसी जो निकाली गई है। मोड ऑफ रिक्रूटमेंट आप लोग देख लेना। अब यहाँ पे क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन आप लोग देखिए प्रोफेसर में काफ़ी हाई लेवल का क्वालिफिकेशन है। एम बी बी एस के बाद जो है आपके पास डी एम होना चाहिए या आपने एम डी एम एस का रखा है और इसके साथ ही फाइव ईयर्स या टू इयर्स का एक्सपीरियंस है तो आप लोग फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। बाकी और भी यहाँ पे क्वालिफिकेशन चेकआउट कर लेना। इसके बाद देखिए एडिशनल प्रोफेसर में भी क्वालिफिकेशन मांगा गया है, इसे भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। एसोसिएट प्रोफेसर में भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे लेवल पर क्वालिफिकेशन मांगा गया है और इसमें टीचिंग एक्सपीरियंस भी आपके पास से होना चाहिए थ्री इयर्स का, तभी आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। असिस्टेंट प्रोफेसर की यहाँ पे वैकेंसी है, इसमें एम डी एम एस जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। थ्री इयर्स का आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस होने चाहिए। क्लियर है। बाकी एच यहाँ पे आप लोग देख लेना, नीचे आओगे तो यहाँ पे जो है सैलरी के बारे में बताया गया है। जैसे कि सैलरी आप लोग देखोगे तो प्रोफेसर की जो है पे लेवल मैट्रिक्स यहाँ पे दिया गया है, जिसमें बेसिक सैलरी आप लोगों की one lakh sixty eight thousand nine hundred है प्रोफेसर की, और एडिशनल प्रोफेसर की one lakh forty eight thousand two hundred है, और एसोसिएट प्रोफेसर की जो है one lakh thirty eight thousand three hundred है, प्लस एन पी ए जो है आपकी मिले, और भी बहुत सारे कुछ बेनिफिट आपको मिलेंगे, देख लेना, वीडियो काफ़ी लंबा हो सकता है। असिस्टेंट प्रोफेसर की जो है one lakh one thousand five hundred salary है लेवल ट्वेल्व के अंतर्गत, और लेवल थर्टीन के अंतर्गत जो है one lakh twenty three thousand one hundred. बाकी आपको और भी बहुत सारे अलाउंस दिए जाएंगे, चेकआउट कर लेना। ये पूरी सैलरी की यहाँ पे क्राइटेरिया है, आप लोग देख सकते हो। काफ़ी अच्छी सैलरी जो है AIIMS गोरखपुर में फैकल्टी को जो है दी जा रही है। और बाकी ऑफलाइन मोड में आप लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो थर्टी डेज के अंदर, यानी कि सेवन अक्टूबर तक जो है ऑफलाइन मोड में स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे एज क्राइटेरिया में भी आपको छूट मिलेगी, आप लोग चेकआउट करेंगे। बाकी ये जो एप्लीकेशन फ़ीस लग रही है you are category के लिए, ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए थ्री थाउजेंड की एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे लगने वाली है। और यहाँ पे देखोगे तो आप लोगों को जो है ये पूरी एड्रेस जो है दी गई है। और यहाँ पे जब आप लोग नीचे आओगे तो किस एड्रेस पे फॉर्म भर के भेजना है उसकी भी जानकारी यहाँ पे दी गई है इस नोटिफिकेशन में। यहाँ पे आप लोग जो है चेकआउट कर लेना। बैक आना है, बात करेंगे नोटिफिकेशन नंबर टू जो कि यहाँ पे डेपुटेशन बेसिस पर निकाली गई है। इसमें बहुत सारे वेरियस पोस्ट है और ये आप लोग देखोगे recruitment notice, notice number seventy nine, six September notification number mention है। और यहाँ पे देखोगे तो group B and group C and group A की वैकेंसी है। इसमें medical superintendent, superintending engineer, registrar and executive engineer, electrical executive engineer, civil assistant controller of examination group A की वैकेंसी है, एक एक वैकेंसी है। और assistant administrative officer group B की वैकेंसी है, लाइब्रेरियन ग्रेड फर्स्ट की ग्रुप बी की vacancy, office superintendent group B की vacancy, personal assistant group B की वैकेंसी है। और अपर डिविजनल क्लर्क की यहाँ पे ग्रुप सी की फोर वैकेंसी, टोटल चौदह वैकेंसी निकाली गई है। ये पूरा एड्रेस दिया गया है, recruitment cell admin block medical college building AIIMS Gorakhpur, Uttar Pradesh, pin code है two seven three double zero eight. इसी एड्रेस पे दोनों नोटिफिकेशन का फॉर्म भर के आप लोगों को जो है सेवन अक्टूबर तक स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से फॉर्म भर के भेज देना है। आपका फॉर्म जो है फिल हो जाएगा। बाकी नीचे आओगे तो क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी है, जैसे कि डेपुटेशन बेसिस पर वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है, इसे आप लोग अच्छे से चेकआउट यहाँ पे जरूर कर लेना। बाकी ये एड्रेस है जो मैंने, मैंने अभी आपको एड्रेस बताया है वही एड्रेस है, और इस एड्रेस पे आप लोग स्पीड पोस्ट या आरडी आप लोग कर सकते हैं। बाकी आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर लेना, मेल है और ये कॉन्टैक्ट नंबर है, कोई भी डाउट है, कोई भी इंक्वायरी करनी है तो आप लोग संपर्क कर सकते हो। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर AIIMS गोरखपुर। तो ये दो नोटिफिकेशन पब्लिश की गई है, दोनों की इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छे से दे दी है। Thank you दोस्तों, बाई मिस्टेक कोई गलती हो गई है माफ़ी चाहता हूँ, मैंने आपको काफ़ी अच्छे से जानकारी दे दी है। दो notification group A, group B and group C की निकाली गई है। धन्यवाद।